नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल GROWPUNJI में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे उगार शुगर स्टॉक के बारे में, जो एक शुगर सेक्टर का स्टॉक है, जहां हमें शुगर सेक्टर में कंटिन्यू एक अपट्रेंड देखने को मिल रहा था। उस टाइम पर उगार शुगर ने सिर्फ और सिर्फ टू मंथ के अंदर हंड्रेड परसेंट तक के रिटर्न दिखाए थे, लेकिन इस टाइम पर इस स्टॉक में लगा हुआ है लोअर सर्किट। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हमें इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, क्योंकि लोअर सर्किट लग चुका है तो इस टाइम पर कई सारे ट्रेडर और न्यू इन्वेस्टर ऊपर की प्राइस पर फंस जाते हैं। इसलिए सबसे पहले ये जानेंगे कि हमें इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, क्या हमें फिर से इस स्टॉक में एंट्री लेनी चाहिए, होल्ड करना चाहिए या फिर सेफ साइड एग्जिट कर लेना चाहिए। एंड साथ में हम सेकंड नंबर का जो स्टॉक है वो है Supreme Engineering Ltd, जो एक PENNY STOCK है जिसकी प्राइस चल रही है टू पॉइंट फाइव जीरो और इस स्टॉक ने आज के दिन चार परसेंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। इस स्टॉक में लगा हुआ है upper circuit. Last two three days से कंटिन्यू इस स्टॉक में अपर सर्किट लग रहा है। तो आज के वीडियो में हम Supreme Engineering और उगार शुगर ये दोनों स्टॉक के बारे में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों सबसे पहले उगार शुगर स्टॉक के बारे में जानेंगे, जिसकी प्राइस चल रही सेवेंटी टू और इस स्टॉक में लगा हुआ है लोअर सर्किट। और उसके बाद में Supreme Engineering Ltd स्टॉक के बारे में जानेंगे। ये दोनों स्टॉक के बारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और ऐसे ही स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स की न्यूज और स्टॉक्स की एनालिसिस करके मैं आपके लेके आता रहूं। और साथ ही दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको स्टॉक मार्केट रिलेटेड सभी न्यूज हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी और साथ में शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक्स भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। दोस्तों उगार शुगर ने सिर्फ और सिर्फ टू मंथ के अंदर ही हमें हंड्रेड परसेंट से ज्यादा के रिटर्न दिए हैं। उगार शुगर का मार्केट कैप है ऑलमोस्ट आठ सौ करोड़ का और कंपनी के ऊपर साढ़े तीन सौ करोड़ का डेप्ट है और कंपनी अपना डेप्ट धीरे धीरे रिड्यूस कर रही है। लास्ट टू थ्री क्वार्टर से कंपनी के सेल्स में इंप्रूवमेंट देखने को मिला है और साथ ही कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। दोस्तों होता क्या है कि every sector every time perform नहीं करता है, लेकिन जब कोई सेक्टर अच्छा खासा परफॉर्म कर देता है, अच्छे टारगेट देखने को मिल जाता है और रिटेलर्स उस टाइम पर उस स्टॉक में ऊपर की प्राइस पर एंट्री ले लेते हैं। हमने कई सारे वीडियो बनाए थे शुगर सेक्टर में, तब क्लियर कहा था कि आप शुगर सेक्टर में इस टाइम एंट्री ना ले, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ही ज्यादा अपट्रेंड देखने को मिल चुका है शुगर सेक्टर में। उसके बाद में कंटिन्यू हमें शुगर सेक्टर में एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं कि लास्ट फोर डेज से उगार शुगर में एक डाउन ट्रेंड चल रहा है। तो दोस्तों इस टाइम पर क्या करें?
इस टाइम पर उगार शुगर में नीचे की तरफ कोई छोटा सा रेसिस्टेंस नहीं है, सॉरी सपोर्ट नहीं है, जहां हमें इस स्टॉक में नीचे की तरफ सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे स्टॉक। इसलिए दोस्तों अभी हमें इस स्टॉक में नीचे की तरफ और डाउनफॉल देखने को मिल सकता है उगार शुगर में। हो सकता है कल और परसों दो दिन तक और उगार शुगर में हमें डाउनफॉल देखने को मिले। उसके बाद में दोस्तों ऐसा नहीं है कि हमें इस स्टॉक में रिवर्सल देखने को मिलेगा। अगर कोई बड़ी न्यूज आती है शुगर सेक्टर को लेकर तभी हमें इस स्टॉक में ऊपर की तरफ रिवर्सल देखने को मिलेगा, नहीं तो दोस्तों इस स्टॉक में और शुगर सेक्टर के स्टॉक में हमें कंसोलिडेशन देखने को मिल सकता है। और कुछ टाइम बाद यानी कि नेक्स्ट थ्री टू सिक्स मंथ बाद में फिर से हमें शुगर सेक्टर में अपट्रेंड देखने को मिल सकता है। अब हम बात करेंगे सेकंड स्टॉक की, जो है Supreme Engineering Ltd, जो एक PENny STOCK है और इस स्टॉक में लास्ट फोर डेज से एक अच्छा वॉल्यूम और एक अच्छा अपट्रेंड देखने को मिल रहा है। दोस्तों Supreme Engineering मैन्युफैक्चरिंग करती है स्टेनलेस स्टील और वायर। इस कंपनी का मार्केट कैप है 62 करोड़ का और कंपनी के ऊपर 97 करोड़ का डेप्ट है, यानी कि ज्यादा ही डेप्ट है। Supreme Engineering में ऐसे कोई भी न्यूज नहीं है जिसकी वजह से हमें इस स्टॉक में एक अच्छा अपट्रेंड देखने को मिल रहा है। हाँ, लास्ट थ्री फोर डेज से इसमें एक अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है जिसकी वजह से हमें इस स्टॉक में एक अपट्रेंड देखने को मिल रहा है। और साथ ही दोस्तों इस स्टॉक ने अपने ट्रेंड लाइन को ब्रेक भी किया है और उस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग भी दी है। डेली पर Supreme Engineering में 200 ईएमए है 2.55 की प्राइस पर। अगर कल के दिन Supreme Engineering 2.60 के ऊपर सस्टेन होता है और क्लोजिंग देता है तो दोस्तों हमें इस स्टॉक में ऊपर की तरफ और अपट्रेंड देखने को मिल सकता है। लेकिन, लेकिन दोस्तों ये PENny STOCK है, कंपनी बहुत ही ज्यादा डेप्ट में है, ये तो आपको क्लियर हो चुका है, इसलिए आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट ना ही करें तो बेटर है। बट फिर भी आप INVESTMENT करना चाहते हैं या फिर एंट्री ली हुई है तो दोस्तों आप अपने पोर्टफोलियो का सिर्फ और सिर्फ टू टू फाइव परसेंट ही PENny STOCK में या फिर Supreme Engineering में इन्वेस्ट करें, जिससे आपके पोर्टफोलियो पर किसी भी प्रकार का बड़ा इंपैक्ट ना हो, डैमेज ना हो। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।